महाभारत काल के 5 श्राप जिन्हें आज भी भुगत रहे हैं लोग। दोस्तों, यूं तो आपने महाभारत से जुड़ी कई कथाएं सुनी होंगी, परंतु महाभारत से जुड़ी कई ऐसी कथाएं हैं जिससे आज भी हिंदू जनमानस अनजान है। आज के इस वीडियो में हम आपको महाभारत काल में दिए गए कुछ ऐसे श्रापों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में माना जाता है कि उन श्रापों को आज भी जनमानस भुगत रहे हैं। पर दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही पास वाली बेल आइकन को भी क्लिक कर लें। पहला श्राप, श्री कृष्ण का अश्वत्थामा को श्राप। महाभारत युद्ध के अंतिम दिन जब अश्वत्थामा ने धोखे से पांडवों पुत्रों का वध कर दिया था और इस बात का पता जब पांडवों को चला, तब पांडव भगवान श्री कृष्ण के साथ अश्वत्थामा का पीछा करते हुए महर्षि वेद व्यास के आश्रम पहुंचे। पांडवों को अपने सामने देख अश्वत्थामा ने अर्जुन पर ब्रह्मास्त्र से वार किया। ये देख श्री कृष्ण ने अर्जुन को ब्रह्मास्त्र चलाने के लिए कहा, जिसके बाद अर्जुन ने भी अश्वत्थामा पर ब्रह्मास्त्र छोड़ दिया, परंतु महर्षि व्यास ने बीच में ही दोनों अस्त्रों को टकराने से रोक लिया और अश्वत्थामा एवं अर्जुन से कहा, क्या तुम लोग ये नहीं जानते कि ब्रह्मास्त्र के आपस में टकराने से समस्त सृष्टि का नाश हो जाएगा, इसलिए तुम दोनों अपने अपने ब्रह्मास्त्र वापस ले लो। तब अर्जुन ने अपना ब्रह्मास्त्र वापस ले लिया। अश्वत्थामा ने महर्षि से कहा, महर्षि मेरे पिताजी ने इसे वापस लेने की विद्या नहीं सिखाई है। और इसके बाद उसने ब्रह्मास्त्र की दिशा बदलकर अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा के गर्भ की ओर कर दी। ये देख भगवान श्री कृष्ण ने अश्वत्थामा को श्राप दिया कि तुम 3000 वर्ष तक इस पृथ्वी पर भटकते रहोगे और किसी भी जगह किसी पुरुष के साथ तुम्हारी बातचीत नहीं हो सकेगी, तुम्हारे शरीर से पीप और लहू की गंध निकलेगी, इसीलिए तुम मनुष्य के बीच नहीं रह पाओगे। और इसी कारण आज भी ये माना जाता है कि अश्वत्थामा जीवित है। अश्वत्थामा के सिर पर जन्म से ही एक मणि थी। द्रौपदी ने अर्जुन से कहा कि इसको मारने से मेरे पुत्र वापस नहीं आ सकते और इसकी माँ भी मेरी तरह अपने पुत्र के मरने के विलाप करेगी, इसलिए इसे जीवित छोड़ दो। तब द्रौपदी के कहने पर अर्जुन ने गुरुपुत्र अश्वत्थामा के प्राण बख्श दिए, लेकिन सजा के तौर पर उसकी मणि छीन ली और उसके बाल काट लिए। उन दिनों बाल काट लेने का मतलब मृत्यु दंड माना जाता था। दूसरा श्राप, मांडव्य ऋषि का यमराज को श्राप। महाभारत में मांडव्य ऋषि का वर्णन आता है। एक बार राजा ने भूलवश न्याय में चूक कर दी और अपने सैनिकों को ऋषि मांडव्य को सूली पर चढ़ाने का आदेश दे दिया, परंतु जब बहुत लंबे समय तक भी सूली में लटके रहने पर ऋषि के प्राण नहीं गए तो राजा को अपनी भूल का एहसास हो गया तथा उन्होंने ऋषि मांडव्य को सूली से उतारकर अपनी गलती की माफी मांगी। इसके बाद ऋषि मांडव्य यमराज से मिलने चले गए तथा उनसे पूछा कि किस कारण मुझे झूठे अपराध में सजा मिली। तब यमराज ऋषि से बोले कि जब आप 12 वर्ष के थे तब आपने एक छोटे से कीड़े की पूंछ में सीख चुभाई थी, जिस कारण आपको ये सजा भुगतनी पड़ी।
ये सुन ऋषि को क्रोध आ गया और उन्होंने यमराज से कहा कि किसी को भी 12 वर्ष की उम्र में इस बात का ज्ञान नहीं रहता कि धर्म और अधर्म क्या है, क्योंकि तुमने मुझे एक छोटे से अपराध के लिए बहुत बड़ा दंड दिया है। अतः मैं तुम्हें श्राप देता हूं कि तुम शूद्र योनि में दासी के पुत्र के रूप में जन्म लोगे। मांडव्य ऋषि के इस श्राप के कारण यमराज को विदुर के रूप में जन्म लेना पड़ा। तीसरा श्राप, अप्सरा urvashi ka arjun ko shrap. ये कथा उस समय की है जब 13 साल के वनवास के दौरान एक बार अर्जुन दिव्यास्त्र की खोज में स्वर्ग लोक गया। वहां उर्वशी नाम की एक अप्सरा उनके रूप एवं सौंदर्य को देखकर उन पर मोहित हो गई। फिर एक दिन उर्वशी ने अर्जुन को विवाह करने को कहा। तब अर्जुन ने उनसे कहा कि मैं आपको माता के समान मानता हूँ, इसीलिए मैं आपसे विवाह नहीं कर सकता। इस बात पर उर्वशी क्रोधित हो गई तथा उसने अर्जुन से कहा कि तुम एक नपुंसक की तरह बात कर रहे हो, इसलिए मैं तुम्हें श्राप देती हूँ कि तुम आजीवन नपुंसक हो जाओगे तथा स्त्रियों के बीच तुम्हें नृत्यक बनकर रहना पड़ेगा। ये बात सुनकर अर्जुन विचलित हो गए और फिर देवराज इंद्र के पास गए और उन्हें सारी बात बताई। उसके बाद देवराज इंद्र के कहने पर उर्वशी ने अपने श्राप की अवधि 1 साल के लिए सीमित कर दी। चौथा श्राप, युधिष्ठिर द्वारा स्त्री जाति को दिया गया श्राप। महाभारत में दिए गए श्रापों में युधिष्ठिर का स्त्री जाति को दिया गया श्राप सर्वविदित है। महाभारत में वर्णित कथा के अनुसार जब कुरुक्षेत्र के युद्ध के दौरान अर्जुन ने महारथी कर्ण का वध किया था, तब पांडवों की माता कुंती उसके शव के पास बैठकर विलाप करने लगी। ये देखकर पांडवों को बड़ा ही आश्चर्य हुआ कि आखिर ऐसी क्या बात है जो हमारी माता हमारे शत्रु के शव पर अपने आंसू बहा रही है। तब श्रेष्ठ पांडव युधिष्ठिर अपनी माता कुंती के पास गए और उन्होंने देवी कुंती से पूछा, माता क्या बात है जो आप हमारे सबसे बड़े शत्रु कर्ण के शव पर विलाप कर रही हैं? तब देवी कुंती ने बताया कि जिसे तुम अपना सबसे बड़ा शत्रु समझते रहे, वास्तव में वो तुम सबका बड़ा भाई था। कर्ण राधेय नहीं, कौन तय था। अपनी माता के मुख से ऐसी बातें सुनकर पांचों पांडव दुखी हो गए। फिर कुछ क्षण रुककर युधिष्ठिर अपनी माता कुंती के पास गए और बोले, माते ये बात तो आप सदा से जानती रही होंगी कि अंगराज कर्ण हमारे बड़े भाई थे, तब आपने हम लोगों को ये बात बताई क्यों नहीं? इतने दिनों तक ये बात हमसे क्यों छुपा कर रखी? आपके मौन ने हम सभी को अपने ही भाई का हत्यारा बना दिया। इसीलिए मैं आज इस धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र में सभी दिशाओं, आकाश और धरती को साक्षी मानकर सभी स्त्री जाति को ये श्राप देता हूँ कि आज के बाद कोई भी स्त्री अपने अंदर कोई भी रहस्य नहीं छुपाए पाएगी। पांचवा श्राप, श्रृंगी ऋषि का परीक्षित को श्राप।
कथा के अनुसार 36 साल तक हस्तिनापुर पर राज करने के पश्चात जब पांचों पांडव द्रौपदी सहित स्वर्ग लोक की तरफ प्रस्थान करने लगे तो उन्होंने अपना सारा राज्य अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित के हाथों में सौंप दिया। ऐसा माना जाता है कि राजा परीक्षित के शासन काल में भी हस्तिनापुर की सारी प्रजा युधिष्ठिर के शासन के काल की तरह ही सुखी थी, परंतु कहते हैं ना कि होनी को कौन ही टाल सकता है। एक दिन राजा परीक्षित रोज की तरह वन में आखेट खेलने गए, तभी उन्हें वहां श्रमिक नाम के ऋषि दिखाई दिए। वो अपनी तपस्या में लीन थे तथा उन्होंने मौन व्रत धारण कर रखा था, परंतु ये बात राजा परीक्षित को मालूम नहीं थी। इसलिए राजा परीक्षित ने कई बार ऋषि श्रमिक को आवाज लगाई, लेकिन उन्होंने अपना मौन व्रत धारण रखा। ये देखकर राजा परीक्षित को क्रोध आ गया और उन्होंने क्रोध में आकर ऋषि के गले में एक मरा हुआ सांप डाल दिया। उधर जब ये बात ऋषि शमिक के पुत्र श्रृंगी को पता चली तो उन्होंने राजा परीक्षित को श्राप दिया कि आज से 7 दिन बाद परीक्षित की मृत्यु तक्षक नाग के डसने की वजह से हो जाएगी। और अंत में श्रृंगी ऋषि के श्राप के कारण राजा परीक्षित की मृत्यु तक्षक नाग के डसने के कारण ही हुई। और ऐसा माना जाता है कि उसी के बाद कलयुग की शुरुआत हुई, क्योंकि राजा परीक्षित के जीवित रहते कलयुग में इतना साहस नहीं था कि वो इंसानों पर हावी हो सके। और आज हम सभी इस कलयुग को उसी श्राप के कारण ही भोग रहे हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा जरूर लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे एक लाइक कर दीजिए और comment बॉक्स में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखिए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को भी क्लिक कर लें। जल्द मुलाकात होगी आपसे किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।